नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Sarkari Lok पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप SSC CGL tier 1 का admit card online किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आपका कोई सा भी रीजन हो। सभी रीजन के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से टियर 1 admit card आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे ही सब्सक्राइब करोगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में सर्च कर दीजिएगा आप एसएससी। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो admit card है इस पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद ये इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे सभी रीजन का दिया हुआ है, डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, तो इस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं नॉर्थन रीजन की, तो इसी पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही नॉर्थन रीजन पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ओपन होके आ जाता है। उसके बाद क्लिक here पे क्लिक करते हैं। अब जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से ओपन होके आ जाता है। और उसके बाद यहाँ पे admit card पे क्लिक करके डाउनलोड your admit card पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको simply admit card for combined graduate level examination 2021 tier 1 इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये जो बॉक्स है इस पे क्लिक करें और सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी आप डालिए। अगर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं पता तो आप अपने ईमेल में सर्च कर सकते हैं, जो ईमेल आपने रजिस्टर्ड की थी सीजीएल का एग्जामिनेशन फॉर्म भरते टाइम, तो उसमें सर्च कीजिएगा एसएससी स्पेस रजिस्ट्रेशन, तो वहां से आपको मिल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, फादर नेम यहाँ पे डाल दीजिए, डेट मंथ ईयर यहाँ पे डाल के सर्च स्टेटस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। दूसरा तरीका रोल नंबर वाइज आप देख सकते हो। और तीसरा तरीका ये है कि यहाँ पे आप अप, अपना नाम यहाँ पे डाल दीजिए, फादर नेम यहाँ पे डाल दीजिए, यहाँ पे डेट मंथ ईयर सेलेक्ट कर लीजिए, सर्च स्टेटस पे क्लिक करके का डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं आ, कैप, सारी डिटेल कैपिटल में डाल लेता हूँ, अपना नाम पूरा कैपिटल में डाल लेता हूँ, यहाँ पे फादर नेम कैपिटल में डाल लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे डेट मंथ ईयर सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद सर्च स्टेटस पे क्लिक करता हूँ। बाद इस तरीके से आ गया है। तो यहाँ पे रोल नंबर दिख जाएगा, यहाँ पे नाम दिख जाएगा, यहाँ पे फादर नाम दिख जाएगा, यहाँ पे जेंडर आपका दिख जाएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दिख जाएगी, यहाँ पे एग्जाम डेट दिख जाएगा, यहाँ पे exam city दिख जाएगा, यहाँ पे क्या रिपोर्टिंग टाइम दिख जाएगा, कितने बजे आपको वहाँ पे अवेलेबल होना है, यहाँ पे क्लोजिंग टाइम दिख जाएगा, कितने बजे गेट क्लोज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे टाइम दिख जाएगा किस टाइम से आपका एग्जाम है, और यहाँ पे फॉर्म का स्टेटस दिख जाएगा कि फॉर्म आपका एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड स्टेटस दिख जाएगा, एडमिट कार्ड अवेलेबल। अगर आपके में आ रहा है कि admit card will available before four day of your exam, तो जिस डेट में आपका एग्जाम है उस डेट से चार दिन पहले अवेलेबल हो जाएगा admit card download के लिए। चार दिन पहले या तीन दिन पहले आपको दिख जाएगा। तीन दिन पहले भी आप देखोगे तो आपको दिख जाएगा admit card. और उसके बाद यहाँ पे click here to print duplicate admit card पे क्लिक कीजिएगा जैसे ही अवेलेबल हो जाए। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको दिख जाएगा एग्जाम आपका कब है, और यहाँ पे आपका नाम दिख जाएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दिख जाएगी, यहाँ पे आपका एड्रेस दिख जाएगा, यहाँ पे एग्जाम डेट दिख जाएगी और टाइम दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सेंटर दिख जाएगा, एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ है आपका। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी दिख जाएगी, यहाँ पे फोटो दिख जाएगा, यहाँ पे आपके साइन दिख जाएंगे और कितने बजे गेट क्लोज हो जाएगा वो टाइम आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि इतने जो भी टाइम है इससे पहले ही आप गेट में एंटर कर लीजिएगा, नहीं तो गेट क्लोज हो जाएगा, उसके बाद आपको प्रवेश नहीं मिलेगा, एंट्री नहीं मिलेगी, ठीक है। और इस पेज पे आप नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट दिख जाएगा। जब दोस्तों आप इस पेज पे नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे एक है self declaration form, COVID nineteen self declaration form, तो ये भी आपको ले जाना है, इसका भी आप प्रिंट निकाल लीजिएगा। यहाँ पे कैंडिडेट नाम, आपको अपना नाम डालना है, यहाँ पे रोल नंबर डालना है, यहाँ पे एग्जाम नाम डालना है, S S C C G L tier one हो जाएगा। उसके बाद एग्जाम डेट डालने, किस डेट में आपका एग्जाम वो डाल दीजिएगा, यहाँ पे किस शिफ्ट में एग्जाम वो डाल दीजिए, और यहाँ पे सेंटर का नाम डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपने साइन कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आओगे तो हिंदी में भी आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम, रोल नंबर, परीक्षा का नाम, परीक्षा की तिथि, परीक्षा पाली, परीक्षा केंद्र का नाम, उसके बाद यहाँ पे आपके साइन हो जाएंगे। तो दोनों आप प्रिंट निकाल लीजिएगा। इस पे यहाँ पे क्लिक करके प्रिंट दिस पेज पे क्लिक करके प्रिंट आप इसका निकाल सकते हैं। ठीक है, नॉर्थन रीजन का मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं नॉर्थ वेस्टर्न रीजन, तो इस पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से इसको क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे इस पेज पे नीचे की तरफ आप आइएगा तो यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा, या फिर ये जो ये है admit card, admit card पे आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही admit card पे आप क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे जो सीजीएल है इस पे क्लिक कर दीजिएगा। सीजीएल पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपको दिख जाएगा। अब यहाँ पे status slash download admit card for combined graduate level exam twenty twenty one to be held ये, तो इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, तो आपको ऐसी आईडी ले जाना है, ऐसा आइडेंटिटी सर्टिफिकेट ले जाना है, ऐसा पहचान पत्र ले जाना है, जो डिटेल आपके पहचान पत्र में है वही सेम आपके admit card में हो, जैसे कि नाम, father name, date of birth, और डेट ऑफ बर्थ आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, डेट मंथ ईयर, ठीक है। इस तरीके से आप पैन कार्ड लेके जा सकते हैं, आधार कार्ड लेके जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा सकते हैं, पासपोर्ट लेके जा सकते हैं, स्कूल सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है कौन कौन सा सर्टिफिकेट अलाउड है। यहाँ पे आप देख सकते हो आठ डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं, तो इनमें से कोई सा भी डॉक्यूमेंट आप लेके जा सकते हैं, ये अलाउड है। और कौन कौन से अलाउड नहीं है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। राशन कार्ड अलाउड नहीं है और affidavit certificate with the date of birth ये अलाउड नहीं है। तो ठीक है, पैन कार्ड लेके जा सकते हैं, आधार कार्ड लेके जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा सकते हैं, पासपोर्ट लेके जा सकते हैं, हाई स्कूल सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ अगर उसमें आपकी कंप्लीट कंप्लीट होती है डेट ऑफ बर्थ देख लीजिएगा, डेट मंथ ईयर होना चाहिए उसमें, ठीक है जी। तो ये है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इसको आ, ये जो ये है इस पे बॉक्स पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाता है। अब यहाँ पे आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर डाल दीजिए और यहाँ पे मदर नेम डाल दीजिए, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल के सर्च स्टेटस पे क्लिक कीजिए। अगर आपको ये डिटेल नहीं पता, रजिस्ट्रेशन आईडी या रोल नंबर आपको नहीं पता, तो सिंपली यहाँ पे आप अपना नाम डालिएगा और उसके बाद यहाँ पे मदर नेम डालिएगा और यहाँ पे डेट जो भी आपकी डेट है वो डालिएगा और मंथ ईयर यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है जी। ठीक है, इस तरीके से डाल दीजिएगा। उसके बाद सर्च स्टेटस पे क्लिक करके admit card आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसका डायरेक्ट लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, जब आप उस पर क्लिक करोगे सीधा इस पेज पे आ जाओगे और उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। दो रीजन का मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं सेंट्रल रीजन की, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए सेंट्रल रीजन पे। उसके बाद जैसे सेंट्रल रीजन पे आप क्लिक करोगे तो ये इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ से इसको क्लोज कर लेते हैं और उसके बाद इस पेज पे नीचे की तरफ आते हैं। अब यहाँ पे जो है status slash download admit card for combined graduate level, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है तो इनको आप पढ़ लीजिएगा। जो आईडी आपको ले जानी है, कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, सेम ऐसी डिटेल होनी चाहिए जो आपके admit card में वो आईडी चलेगी, ये सब इसमें दिया हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद click here to check status या download admit card, इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ये काफ़ी रीजन का आ जाएगा। अब आपको सिंपली यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना, प्रोसीड नाउ पे, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। तो तीन तरीके से आप चेक कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन आईडी वाइज या रोल नंबर वाइज, या फिर यहाँ पे अपना नाम डाल दीजिए। स्टार्टिंग के चार डिजिट भी आप डाल सकते हो नाम की, या कंप्लीट नाम अपना डाल दीजिएगा। अगर आपके नाम में स्पेस है तो स्पेस डाल के डालिएगा। जैसे सपोज करो आपका नाम मोहन सिंह, मोहन कुमार सिंह है, तो मोहन स्पेस कुमार स्पेस सिंह, अगर आपके नाम में स्पेस है तो स्पेस आपको डालना होगा, ठीक है जी। और उसके बाद यहाँ पे फादर नेम डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डेट मंथ ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सिटी, जो आपने फ़र्स्ट प्रेफरेंस में जो एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट की थी जो प्रायोरिटी सेलेक्ट की थी फ़र्स्ट प्रेफरेंस में किस सिटी में आपको एग्ज़ाम देना है तो वो सिटी यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा था ना सीजीएल का, उस टाइम जो आपने फ़र्स्ट प्रेफरेंस में एग्ज़ाम सिटी, किस एग्ज़ाम सिटी में आपको एग्ज़ाम देना है तो वो जो आपने डाली थी वहाँ पे जो सेलेक्ट की थी वही आपको फ़र्स्ट प्रेफरेंस में फ़र्स्ट प्रेफरेंस वाली एग्ज़ाम सिटी यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पे जो भी है इसको कैलकुलेट करके यहाँ पे डालिए जो कैप्चा वर्ड है और सर्च पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, दो रीजन का बता दिया, अब बात करते हैं थर्ड रीजन की, मध्य प्रदेश रीजन। इस पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद ये इस तरीके से आ जाएगा। अब सम सिंपली ये जो है status slash download admit card for combined graduate level tier one, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज आप देख सकते हो, या फिर यहाँ पे अपना नाम डालिएगा। स्टार्टिंग चार डिजिट भी डाल दो जब भी काम चल जाएगा, या अगर आप पूरा नाम डालना चाहते हो तो पूरा नाम यहाँ पे डाल दीजिए, फादर नेम यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डेट मंथ ईयर सेलेक्ट करके ये जो बॉक्स है इस पे क्लिक करके सर्च पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो और admit card download कर सकते हो। अब बात करते हैं वेस्टर्न रीजन की, तो वेस्टर्न रीजन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से क्लोज करते हैं, उसके बाद यहाँ से इस पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद इस पेज पे नीचे की तरफ़ आते हैं। अब यहाँ पे नीचे की तरफ़ जब आओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाए दिख जाएगा status slash download admit card for combined graduate level, इस पे आप क्लिक कीजिएगा। इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो या यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे ये डाउनलोड फॉर्म के नीचे जो है स्टेटस ऑफ़ कंबाइंड ये status of candidate slash download admit card, इस पे आपको क्लिक करना है। ठीक है जी, जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे ऊपर आप देख सकते हो status slash download admit card for combined graduate level tier one examination, इस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाएगा। इन इंस्ट्रक्शन को आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी वाइज भी आप देख सकते हो। उसके बाद अगर आपको ये नहीं पता रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर, तो यहाँ पे नाम डालिएगा। स्टार्टिंग चार डिजिट डाल, डाल दीजिए या कंप्लीट नाम डाल दीजिएगा। यहाँ पे यहाँ पे फादर नेम डाल दीजिए, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल के या ये क्या जो कैलकुलेट कैप्चर वर्ड है इस पे क्लिक कर इसको कैलकुलेट करके यहाँ पे डाल दीजिए और सर्च नाउ पे क्लिक करके आप admit card download कर सकते हैं। admit card आपका डाउनलोड के लिए अवेलेबल हो जाएगा। जिस डेट में आपका एग्जाम है उस डेट से चार दिन पहले दिख जाएगा, तीन दिन पहले तो आपको दिख ही जाएगा। ठीक है जी, और ये हमने बताया, ये बात कर ली हमने वेस्टर्न रीजन की। ठीक है, वेस्टर्न रीजन तक की बात हो गई। अब बात कर लेते हैं N E R north eastern region, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आते हैं और दो तरीके से आप दोस्तों देख सकते हो, ये जो admit card इस पर क्लिक करके देख सकते हो, या यहाँ पे status of e e admit card for combined grade T one click here पे क्लिक करके आप कर सकते हो। तो यहीं पे admit card पे हम क्लिक कर देते हैं और उसके बाद यहाँ से क्लोज कर लेते हैं, ऐड का है उसके बाद यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करते हैं और जैसे ही इस पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल के click to know the status and admit card पे क्लिक करके आप देख सकते हो। दूसरा तरीका रोल नंबर वाइज है और तीसरा तरीका है कैंडिडेट नाम वाइज। तो यहाँ पे कैंडिडेट का नाम डाल दीजिए, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए और click to know registration ID इस पे क्लिक कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिल जाएगी यहाँ से। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे डाल के डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल के click to know the status and admit card पे क्लिक करके admit card आप, आप अपना डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है जी, ये तो बात हो गई नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की। अब बात कर लेते हैं साउथर्न रीजन की। तो साउथर्न रीजन पे क्लिक कर देते हैं, उसके बाद ये इस तरीके से आ जाता है। अब यहाँ पे डाउनलोड ई एडमिशन सर्टिफिकेट, इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो या यहाँ पे डाउनलोड ई admit card, इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है जी, हम उसी पे कर लेते हैं। तो यहीं पे डाउनलोड ई एडमिशन सर्टिफिकेट जो है इस पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज भी देख सकते हो या यहाँ पे रोल नंबर कब दिख जाता है, डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे दे रखा है सेल्फ डिक्लेरेशन, जो कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, वो भी आपको लेके जाना होगा। ठीक है जी, और इसके बाद साउथर्न रीजन की बात होगी। अब बात कर लेते के के आर कर्नाटक केरला रीजन, इस पे क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ये ओपन होके आ जाता है। अब इस पेज पे नीचे की तरफ आओगे आप तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा click here to download e admit card for combined graduate level examination 2021 tier 1। तो इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा। तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज भी आप चेक कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पे नाम डाल दीजिए अपना, यहाँ पे फादर नेम डाल दीजिए और डेट ऑफ बर्थ डाल के सर्च पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। और एग्जैक्ट अगर आपको नाम नहीं पता तो स्टार्टिंग के चार डिजिट भी आप इनमें डाल दोगे अपने नाम के, यहाँ पे फादर नेम के, और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डाल के सर्च पे क्लिक करोगे तो तब भी डिटेल आपको दिख जाएगी। ठीक है जी, अब बात करते हैं ईस्टर्न रीजन की। तो ईस्टर्न रीजन पे आप क्लिक कर दीजिएगा और ईस्टर्न रीजन पे जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके से आ जाएगा। अब इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा और यहाँ पे आपको दिख जाएगा download e e admit card, इस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो या ऊपर की तरफ जब आप इस पेज पे आओगे तो यहाँ पे दिख जाएगा admit card, इस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है know your status and download e admit card of combined graduate level examination tier one, तो इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा। अगर आपको ये नहीं पता तो सिंपली यहाँ पे आप, आप अपना नाम डाल दीजिएगा, जैसा भी एग्जामिनेशन फॉर्म भरते टाइम आपने डाला था सीजीएल का एग्जामिनेशन फॉर्म जब आपने भरा था, जैसा नाम है उसमें डाला था अपना, तो ऐसा ही नाम यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल दीजिएगा, डेट मंथ ईयर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद ये जो आ, सम है जो कैलकुलेटिंग कैप्चा वर्ड है तो सम करके यहाँ पे डाल दीजिएगा और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करके आप स्टेटस देख सकते हो कहाँ किस डेट में आपका एग्जाम है, किस सिटी में आपका एग्जाम है। और जैसे ही एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा, चार दिन या तीन दिन पहले जब भी आपका एग्जाम उससे चार दिन या तीन दिन पहले अवेलेबल हो जाएगा तो आप सिटी भी देख सकते हैं, वो भी देख सकते हो किस सेंटर पे आपका एग्जाम है और एडमिट कार्ड आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं कोविड नाइन्टीन वाला। ठीक है, सारे रीजन का मैंने आपको बता दिया। इनका डायरेक्ट लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। जब आप उस पर क्लिक करोगे सीधा जो ऑफिशियल पेज है उस पर चले जाओगे और उसके बाद आप admit card अपना डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है जी। और नॉर्थन रीजन को, नॉर्थन रीजन के कैंडिडेटों को काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है admit card download से रिलेटेड। तो अगर आप मोबाइल पे admit card download कर रहे हैं तो इस वीडियो को देखिए, और अगर आप कंप्यूटर पे डाउनलोड कर रहे हैं तो इस वीडियो को देख के इजीली आप डाउनलोड कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस बताया हुआ है मैंने इसमें। ठीक है जी। और यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको वो डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा जिसमें आपकी कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ है। जैसा, जैसी भी डिटेल आपके S S C C G L tier one का जो admit card है उसमें जो डिटेल है ऐसी ही आपकी उस आईडी में होनी चाहिए जो आप वहां पे लेके जा रहे हैं। तो आपका पैन कार्ड चल जाएगा, आधार कार्ड चल जाएगा, ड्राइविंग लाइसेंस चल जाएगा, पासपोर्ट चल जाएगा, हाई स्कूल सर्टिफिकेट चल जाएगा अगर उसमें कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ है। और सेम ऐसी ही डिटेल होनी चाहिए जैसी आपके सीजीएल के S S C C G L tier one के admit card में डिटेल है, ऐसी ही आपके उस आईडी में होनी चाहिए जो आप लेके वहां पे जा रहे हो। ओरिजिनल आईडी आप लेके जाइएगा, फोटोकॉपी से काम नहीं चलेगा, ओरिजिनल आईडी आपको लेके जानी होगी वहां पे। ठीक है, आईडी हो गई आपकी, दूसरा admit card हो गया और तीसरा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। इसके साथ जो कोविड नाइन्टीन का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो आपको लेके जाना है। के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया, admit card के नीचे आपको दिख जाएगा वो। ठीक है जी। अपने दो या तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जाइएगा, जैसा आपने उसमें किया था, जैसा ssc cgl का जब एग्जामिनेशन फॉर्म आपने भरा था तो जो फोटो आपने उसमें अपलोड किया था वो आपको तीन या चार आपको वहां पे लेके जाने होंगे पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। ठीक है जी। तो ये दोस्तों पूरा तरीका। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कुछ भी आप पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों जुड़ना चाहते हो ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए इस चैनल से तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी दबा कॉल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड, अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। दोस्तों प्लेलिस्ट की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट हमने इस चैनल पे अपडेट कर रखी है और इनमें काफ़ी वीडियो अपलोड कर रखी है, इनको भी आप देख सकते हो अगर आप देखना चाहते हो तो। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।